श्री रणीराम गढ़वाली जाने माने कथाकार हैं। वे पहाड़ से हैं और पहाड़ के ग्रामीण जीवन के वे कुशल चितेरे हैं। पहाड़ का लोक उनकी रचनाओं में अपनी संपूर्णता के साथ आता है, लेकिन उनके सरोकारों का फलक कहीं अधिक विस्तृत है। एक ओर वे रोजगार के लिए वीरान होते पहाड़ों की वेदना को कहते हैं तो दूसरी ओर बाजार और उपभोक्तावादी संस्कृति के पहाड़ के जनजीवन में घुसपैठ को रेखांकित करते हैं। उनकी कहानी लौट आना पहाड़ के वीरान होते गांवों की मार्मिक कथा है। पहाड़ के तमाम गांव अब भुतहा होते जा रहे हैं, जहां कुछ ही घरों में सिर्फ बुजुर्ग बचे हैं। बाकी मकान अपने मालिकों की वापसी की बाट जोहते जोहते खंडहर में तब्दील हो रहे हैं। और जो शहर जा चुके हैं वे हैं कि पहाड़ की कठिन विकास रहित और अभावग्रस्त जिंदगी में वापस नहीं आना चाहते। इसी द्वंद को रनिराम इस कहानी में बांचते हैं। तो आइए सुनते हैं श्री रणीराम गढ़वाली से उनकी कहानी लौट आना।
चाय का गिलास पकड़ाते हुए उसने कहा, कितने दिन की छुट्टी आए हो दद्दा? यही कोई दो चार दिन की। मैंने कहा, सिर्फ दो चार दिन? उसने इस तरह से कहा जैसे उसे मेरा कहना किसी सुई की तरह चुभ गया हो। लगता है तुझे सुनकर अच्छा नहीं लगा। ऐसी बातें नहीं है दद्दा, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो एक बार यहाँ से चला जाता है वह दोबारा लौटकर नहीं आता। मैंने बात का रुख पलटते हुए कहा, गज्जी अब वे गांव नहीं रहे जो पहले थे। हाँ दद्दा, अब वो अपनापन नहीं है जो पहले था। लोग पराये हो गए हैं, हमें तो कोई कुछ समझता ही नहीं। मैं चुपचाप गज्जी की बातें सुनता रहा। मुझे गज्जी के सवाल जवाब बेहद तीखे लग रहे थे। ऐसा लग रहा था जैसे वह जानबूझकर मुझे सुना रहा है। मैं सुनने के अलावा कर भी क्या सकता था। अगर गहराई से सोचा जाए तो वह जो कह रहा था सही कह रहा था। दस साल पहले जब मैं गांव आया था तब खाना पीना सोना अपने घर में ही रहा, लेकिन इस बार गांव आकर अपने मकान को टूटे हुए देखकर मन बेचैन हो गया। मकान की जगह मिट्टी का ढेर नजर आ रहा था। मैं कुछ पल तक मिट्टी में तब्दील हुए मकान को देखता रहा। रहने का कोई ठिकाना न देखकर मन में ख्याल आया कि मुझे इसी वक्त लौट जाना चाहिए। सोचते हुए जैसे ही मैं अपनी अटैची लेकर खड़ा हुआ तभी मुझे झबरू कक्का की आवाज़ सुनाई दी। कौन है भाई? प्रणाम कक्का, मैं हूं रमन सिंह। मैंने कहा, अरे रमन तू?
अटैची लेकर कहाँ जा रहा है? मकान के बिना कहाँ रहूँगा, इसीलिए वापस लौट रहा हूँ। दिल छोटा मत कर बेटा, मकान देखकर तेरा दिल टूट गया है, मगर हमारा दिल अभी नहीं टूटा। बेटा, दिल में जगह हो तो मकान टूटने के बाद भी मकानों की कमी नहीं होती। अब गाँव आ ही गया है तो कुछ दिन ठहर जा, यहाँ का मीठा व ताज़ा पानी पी जा। तब भी गजी ने मुझे नमस्ते हुए कहा, कब आए दद्दा? अभी थोड़ी देर पहले ही आया हूँ। अरे गज्जी, अगर मैं इसे न देखता तो यह वापस जा रहा था। क्यों दद्दा, मकान नहीं है तो गाँव वालों से भी नाता टूट गया क्या? जमाना ज़रूर बदल गया है दद्दा, लेकिन यहाँ रिश्ते नाते अभी मज़बूत हैं। सच कहूँ तो अब इन गाँवों में किसी का दिल नहीं लगता और नहीं कोई यहाँ आना ही चाहता है। घर चलो दद्दा। न चाहते हुए भी मुझे गज्जी के साथ जाना पड़ा। ठीक ही कह रहा था गज्जी, जब से हम गाँव छोड़कर इधर उधर शहरों में बसे हैं, हम अपने गाँव को भूल गए हैं। गाँव में रहना तो दूर, अब ने यहाँ आना ही छोड़ दिया है। कभी इस बारे में नहीं सोचा कि गाँव सही सलामत है या उजड़ गया है, वहाँ लोग रह भी रहे हैं या नहीं, और जो वहाँ रह रहे हैं वे किस हालत में जी रहे हैं। खाना खाने के बाद हम बड़ी देर तक बातें करते रहे। झबरू कक्का की ज़ोर ज़ोर की खांसी लगातार दोनों कानों से टकरा रही थी। झबरू कक्का की खांसी सुनकर पिता का चेहरा मेरी आँखों के आगे तैरने लगा। दस साल पहले जब मैं गाँव आया तो पिता ने मुझसे कहा, हम रहें या न रहें, गाँव आते रहना बेटा। जब तक गाँव में तुम्हारा आना जाना लगा रहेगा, तुम्हारा मकान रहेगा, तभी इस गाँव में तुम्हारा अस्तित्व है। गाँव से नाता खत्म तो अस्तित्व भी खत्म। पिता का चेहरा व पिता की एक एक बात मुझे झकझोर रही थी। कमरे में गज्जी के खराटे गूंज रहे थे और मैं अपने अतीत में उलझा हुआ था। आज न पिताजी हैं और नहीं मकान, गाँव का अस्तित्व ही समाप्त हो गया। सुबह की चाय पीने के बाद गज्जी ने कहा, चलो दद्दा गाँव घूमकर आते हैं। मैं गाँव को देखने के लिए उत्सुक था, इसीलिए गज्जी के साथ निकल पड़ा। हरसू कक्का का घर टूट कर जमींदोज हो चुका था। उसका लड़का कहाँ है किसी को कुछ पता नहीं। कृष्णा के मकान के सामने खड़े होकर उसने कहा, ये कृष्णा ताऊ का मकान है, न ताऊ रहा न ताई। पोते पोतियों का मुँह देखने के लिए वे मरते दम तक तरसते रहे। अच्छी खासी ज़मीन बंजर पड़ गई है। उसके बाद पूरी एक लाइन में मकान बंजर पड़े हुए थे। किसी का चौखट गिरा हुआ था, किसी की छत गिरी हुई थी, किसी का छज्जा गिरा हुआ था, किसी में पीपल का पेड़ उगा हुआ था और किसी में हिसोले व किनघोड़े के पेड़ उगाए थे।
उन घरों को देखने के बाद हम जिस मकान के सामने रुके, वह बदरू ताऊ का मकान था। बदरू ताऊ और आलम कक्का बातें कर रहे थे। उन दोनों की हैं हैं सुनकर मैंने गज्जी से कहा, ये दोनों हैं हैं क्यों चिल्ला रहे हैं? इन दोनों को सुनाई नहीं देता। बदरू कुछ कहेगा तो आलम तीन चार बार हैं हैं कहेगा और आलम कहेगा तो बदरू तीन चार बार हैं हैं कहेगा। हम देखते देखते गज्जी ने कहा, तेरे साथ कौन है गज्जी? रमन दद्दा। मैंने जैसे ही उनके लिए अपने हाथ जोड़े, दोनों ने एक साथ कहा, हमारे बेटे गाँव कब आ रहे हैं रमन? हमारे जीते जी आएँगे भी या नहीं? मैं उन्हें क्या जवाब देता, क्योंकि मुझे खुद ही पता नहीं कि उनके बेटे बहू कहाँ हैं। बड़ी देर तक वे मेरे से ऐसे ऐसे सवाल पूछते रहे जिनका जवाब मेरे पास नहीं था। तभी आलम ने कहा, अब इस गाँव में हमारे गिने चुने दिन हैं, शेष रह गए हैं। साल दो साल कोई ज़्यादा नहीं होते। एक पैर तिथान में है और एक पैर घर में। समझ नहीं आता कि हमें कंधा कौन देगा। कुछ देर तक हम वहीं बैठे बातें करते रहे। आगे चलकर उसने गबरू दाजी का घर दिखाते हुए कहा, ये गबरू दाजी का घर है। गबरू दाजी का जीवन गाँव में बहुत सुखी जीवन था। उसकी छन्नी में हमेशा 120 बकरियाँ वो दो भैंसें बंधी रहती थी। एक दिन उसके बेटे आए और सब कुछ बेचकर उसे अपने साथ ले गए। गबरू इसे बर्दाश्त नहीं कर सका और पागल हो गया। गबरू ज़िंदा है और पागल खाने में है। अगर वह गाँव आ जाता, शायद उसका पागलपन दूर हो जाता। सुना है वह पागल खाने में भी इसी तरह से बोलता है जैसे जंगल में वह अपनी भेड़ बकरियों को चराने के लिए हाँक लगा रहा हो। सब अपनी अपनी किस्मत है गज्जी। किस्मत को दोष देना ठीक नहीं है दद्दा। किस्मत बनाने से बनती है और बिगाड़ने से बिगड़ती है। गज्जी मुझे गाँव में घुमाते हुए प्रत्येक घर के बारे में बता रहा था। मैं उसकी बातों को सुनते हुए सोच रहा था, किस दुनिया में जी रहे हैं हम, कहाँ से कहाँ चले गए हम। हम अपना गाँव, अपना पहाड़ नहीं भूले, बल्कि अपनी औकात भूल गए हैं। रात को खाना खाते हुए मैंने गज्जी से कहा, आज पूरे दिन हो गए गज्जी, कल मुझे दिल्ली जाना है। एक दो दिन और रुक जाते दद्दा। नहीं गज्जी, अब रुकना संभव नहीं। पहली बस पकड़ोगे ना? हाँ। गज्जी ने सुबह के धुंधले में मुझे जगाते हुए कहा, चाय पियो दद्दा, अंधेरे में ही निकलना पड़ेगा, तभी बस मिलेगी। रास्ते के लिए बिंदुली ने आपके लिए खाना भी रख दिया है। मैं जैसे ही चलने लगा, बिंदुली ने अपने हाथ जोड़ते हुए कहा, गाँव आते रहना जेठ जी, मकान नहीं है तो क्या हुआ, हम तो हैं। रास्ते चलते हुए गज्जी ने कहा, गाँव आते रहना दद्दा, गाँव गाँव है और शहर शहर है। गाँव में आदमी की उम्र बढ़ती है और शहर में घटती है। यहाँ आदमी निरोग रहता है और शहर में बीमार रहता है। अस्पतालों में जगह नहीं होती, पर यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ शुद्ध हवा व ताज़ा पानी है। यहाँ फेफड़े साफ रहते हैं, सांस लेने में दिक्कत नहीं होती। तू ठीक कह रहा है गज्जी, लेकिन हम गाँव छोड़कर शहरों की ओर नहीं जाएँगे तो हमारा विकास कैसे होगा?
मैं ये नहीं कह रहा दद्दा कि आदमी नौकरी की तलाश में इधर उधर न जाए। मैं ये भी नहीं कह रहा कि कोई अपनी नौकरी अपना घर छोड़कर यहाँ आए। बच्चों का भविष्य देखना है तो गांव छोड़ना ही पड़ेगा। मेरा कहना सिर्फ इतना है, मई जून में जब बच्चों की छुट्टियां होती हैं तो गांव आ जाया करो दद्दा। प्रत्येक परिवार से पति पत्नी भी आए तो नब्बे घरों के दरवाजे खुल जाएंगे, पूरा गांव आबाद नजर आएगा। बस में मेरी अटैची रखते हुए उसने कहा, मकान बना लो दद्दा, कभी गांव आओगे तो उसी वक्त वापस लौटने की नहीं सोचोगे। अपना घर अपना ही होता है। पराए घर में कितनी भी सुख सुविधा मिले लेकिन चैन की नींद अपने ही घर में आती है। अब कब आओगे दद्दा? गज्जी की आवाज़ भर्रा गई थी। मैं खामोश रहा। मकान होता तो उसे उत्तर देता। एक कागज पर उसे अपना फोन नंबर लिखकर देते हुए मैंने कहा, ये मेरा नंबर है गज्जी, गांव के हालचाल बताते रहना। कहते हुए मैं बस में चढ़ गया। बस चलने लगी थी। गज्जी अब भी हाथ हिला रहा था। गज्जी की आंखों से ओझल होते ही बस की घरघराहट के साथ मैं अपने अतीत में उलझ गया। मन में लगातार एक ही ख्याल आ रहा था कि अब कभी यहाँ दोबारा आना भी होगा या नहीं, कौन जाने।